Hello everyone, this is Sanket and you are watching easyconceptwala। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि SGPA कैसे कैलकुलेट करते हैं। मैं जो बता रहा हूँ वो स्पेसिफिकली Pune University के लिए बता रहा हूँ, लेकिन अदर कोई स्टूडेंट यहाँ पे देख रहा है तो उसके लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल रहने वाला है। तो SGPA कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसके लिए सबसे पहले हम देखेंगे एक, अ, रिजल्ट ही मैंने यहाँ पे निकाल के लाया हूँ एक स्टूडेंट का, जो कि आपको हेल्प करेगा कि कैसे SGPA निकालते हैं वो समझने के लिए। तो सबसे पहले देखो, ये कुछ सब्जेक्ट्स है और ये Pune University ने उनको सब्जेक्ट कोड दिया है, यहाँ पे क्रेडिट्स है, ग्रेड है, ग्रेड पॉइंट है, और इससे जो SGPA यहाँ पे निकल के आया है वो है 9.57, अ, SGPA निकल के आया है। और वो कैसे निकल के आया है वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले ना मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको यहाँ पे देखो, मैंने ना इस ग्रेड पॉइंट के लिए क्या क्या यहाँ पे ग्रेड दिया गया है वो लिखा है, मतलब कि ओ के लिए 10 है, ए प्लस के लिए 9 है एंड सो ऑन। तो चलो यहाँ पे हम SGPA कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले तो मैं ये पहले सब्जेक्ट जो है, ये वाला सब्जेक्ट और सबसे नीचे वाला सब्जेक्ट, इसको मैं कैंसिल करूंगा क्योंकि जिस स्टूडेंट का ये रिजल्ट है उसमें ये दो सब्जेक्ट कैलकुलेट नहीं किए गए हैं, क्योंकि एक है जो ऑडिट कोर्स है और दूसरा है वो ऑनर्स कोर्स है। ठीक है, तो यहाँ पे हम कैलकुलेशन करते हैं। चलो, तो यहाँ पे देखो ग्रेड है ए प्लस और ए प्लस को दिया गया है 9, उसके बाद ए प्लस को भी 9 आ जाएगा, ओ को आ जाएगा 10, उसके बाद ए को आ जाएगा यहाँ पे 8, 8 आ जाएगा, ओ को आ जाएगा 10, A plus 9, O 10, A plus 9, O 10, A plus 9 और ओ 10। अब आगे देखो हम इसे करेंगे मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई और यहां से हमारा आ जाएगा answer is equal to, is equal to, is equal to, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 3 into nine twenty seven, one into nine nine, three into ten thirty and so on. समझ गए, ये इतना सिंपल है। अब हम आगे क्या करेंगे, ये जो ग्रेड पॉइंट्स की यहाँ पे जो एडिशन निकल के आती है एडिशन, वो निकालेंगे। तो यहाँ पे जो ग्रेड पॉइंट्स की, अ, एडिशन निकल के आ रही है वो है 201, और उसी प्रकार से हमें ये जो क्रेडिट्स पॉइंट है उनकी भी यहाँ पे एडिशन निकालनी है जो कि आती है यहाँ पे 21। अब आगे हम ये करेंगे कि 201 को डिवाइडेड करेंगे 21 से, जिसका आंसर आ जाता है 9.57। आप ये वीडियो पॉज करके वेरीफाई करो ये बराबर है या फिर नहीं। और जैसे हम यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हमारा जो SGPA आया है वो आ गया है 9.57, इसका आंसर भी है 9.57, निकल गया हमारा SGPA। तो यहाँ पे SGPA का जो फॉर्मूला है वो हम देखते हैं। SGPA का फॉर्मूला है summation of credit earn into grade point divided by total credits. तो ये फॉर्मूला है जो कि आपको तुरंत से नहीं समझ में आएगा, इसलिए मैंने नीचे भी एग्जांपल दिया है, वो भी समझना पड़ेगा तो ठीक से SGPA समझ जाओगे। तो नीचे जाते हैं हम, लेकिन नीचे जाने से पहले एक आपको बताना चाहूंगा, ये मैथ्स है, ये SGPA का मैथ्स है और आप 1st year engineering में हो तो आप एक सब्जेक्ट पढ़ोगे वो होगा M1, जिसे हम कहते हैं Engineering Mathematics 1। तो Pune University का जो M1 का कोर्स है वो हमारे easyconceptwala ऐप अवेलेबल है, उसका FREE Demo लेक्चर है वहां पे, तो एटलीस्ट वो FREE Demo लेक्चर देखने के लिए वहां पे हमारा ऐप डाउनलोड करो और फिर FREE Demo लेक्चर देखने के बाद कोर्स को एनरोल भी कर सकते हो आप। और अगर first year engineering Pune university के हो तो करना ही चाहिए आप, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम है। अब हम बढ़ेंगे आगे। तो मैंने क्या किया है, यहाँ पे SGPA का थोड़ा सिंप्लीफाइड वर्जन का एक फॉर्मूला बनाया है। हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट वाइज देखेंगे। तो सब्जेक्ट वन का क्रेडिट को मल्टीप्लाई करेंगे सब्जेक्ट वन के ग्रेड पॉइंट से, सब्जेक्ट टू के क्रेडिट पॉइंट को मल्टीप्लाई करेंगे सब्जेक्ट टू के ग्रेड पॉइंट से, सेम सब्जेक्ट थ्री के साथ, फोर के साथ और फाइव के साथ भी, और उन उस सब एडिशन को, इन पांचों सब्जेक्ट के एडिशन को हम करेंगे टोटल क्रेडिट से डिवाइड। तो ये होता है SGPA का फॉर्मूला। अभी भी समझ में नहीं आ रहा होगा, इसलिए हम आगे नीचे जाएंगे और एक सिंप्लीफाइड एग्जांपल देखेंगे। तो यहाँ पे देखो सब्जेक्ट वन है, subject two, subject three, subject four, subject five. मैं सपोज कर रहा हूं किसी एक सेमेस्टर में आपको पांच सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट वन को क्रेडिट है तीन, टू को तीन, सब्जेक्ट थ्री को तीन क्रेडिट, तीन क्रेडिट, तीन क्रेडिट, सभी सब्जेक्ट को तीन क्रेडिट है। और आपको सब्जेक्ट वन में मिले 80 मार्क्स, सब्जेक्ट टू में 75 मार्क्स, सब्जेक्ट थ्री में 60 मार्क्स, सब्जेक्ट फाइव में 65 मार्क्स, सब्जेक्ट फाइव में 70 मार्क्स। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे कि हमें कौन सा ग्रेड मिल रहा है। तो देखो यहाँ पे हमें 80 मार्क्स है, तो 80 मार्क्स है मतलब यहाँ पे हमको जो ग्रेड है वो ग्रेड मिलेगा हमें ए प्लस, ए प्लस ग्रेड हमें मिल जाएगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने सब कुछ लिख के रखा है, वो देखो ठीक से। तो सभी जो ग्रेड्स है वो मैं यहाँ, मैं यहाँ पे लिख के लेता हूं सबसे पहले। तो मैंने यहाँ पे सभी ग्रेड पॉइंट्स लिख के लिए है और अभी क्या करूंगा, ये जो ए प्लस है उसका मैं ग्रेड, ग्रेड लिखूंगा, जो नंबर है देखो, तो अभी ए प्लस के लिए मतलब यहाँ पे नाइन है तो मैं यहाँ पे नाइन लिखूंगा। ए प्लस के लिए भी नाइन है, ए के लिए क्या है, ए के लिए एट है तो एट लिखूंगा, ए के लिए एट, यहाँ पे भी एट आ जाएगा। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये हो सकता है ये जो दिया गया है यहाँ पे, ये जो ग्रेड पॉइंट्स और जो ग्रेड्स है वो हर एक यूनिवर्सिटी का अलग अलग हो सकता है। मैं जो ये आपको अभी यहाँ पे बता रहा हूं वो है Pune University का, आपके यूनिवर्सिटी का मे भी शायद अलग हो सकता है, ये चीज ध्यान में रखिए। अब यहाँ पे हम आगे क्या करेंगे, देखो हम SGPA निकालेंगे, ये जो हमारे पास टेबल है उसके हिसाब से। तो सबसे पहले सब्जेक्ट वन का क्रेडिट जो कि है यहाँ पे तीन, तो तीन उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे सब्जेक्ट वन का ग्रेड पॉइंट जो कि है यहाँ पे नाइन, मतलब थ्री इंटू नाइन, प्लस करेंगे सब्जेक्ट टू का क्रेडिट जो कि है तीन, उसे मल्टीप्लाई करेंगे सब्जेक्ट टू का ग्रेड पॉइंट जो कि है नाइन, उसे प्लस करेंगे हम सब्जेक्ट थ्री के क्रेडिट से जो कि है तीन, और उसे मल्टीप्लाई करेंगे सब्जेक्ट थ्री के ग्रेड पॉइंट से जो कि है एट, उसको हम प्लस करेंगे सब्जेक्ट फोर के क्रेडिट पॉइंट से और मल्टीप्लाई करेंगे सब्जेक्ट फोर का grade point eight plus subject five का क्रेडिट पॉइंट इनटू सब्जेक्ट फाइव का यहाँ पे ग्रेड पॉइंट, ये हमारा हो गया यहाँ पे न्यूमरेटर। इसको हम यहाँ पे डिवाइड करेंगे किससे, टोटल क्रेडिट से। तो टोटल क्रेडिट कितने कितने आ, कितने आ रहे हैं, तो थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन। तो ये मैं सिंप्लीफाइड कर देता हूं, तो ये यहाँ पे आ रहा है 126 डिवाइडेड बाय यहाँ पे हो रहा है 15, जिसका आंसर आ रहा है 8.4। तो स्टूडेंट्स इतना मैंने आसान करके आपको बताया है कि कैसे SGPA कैलकुलेट करते हैं। अगर cgpa का आपको ऐसा ही वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताइए। M1 का जो कोर्स है SPPU Pune University का, उसको एनरोल कीजिए, FREE Demo lectures देखिए, और वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करके आपके कॉलेज के स्टूडेंट्स के ग्रुप में शेयर कीजिए। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Start and just do it. Very all the best.